हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं AK_kraipak_vs_union_of_india की Judgement को। अगर आपने हमारी पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो आप चेक कर सकते हैं हमारी पुरानी वीडियोस पे, जिसमें हमने जजमेंट्स पे एक सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई हुई है और बहुत सारे सब्जेक्ट्स की solved_judgment आपको को आपको वहाँ से इस ही फॉर्म से मिल सकती हैं। So let's start from the judgment. आप देख सकते हैं मैंने बहुत सारा जो डाटा है वो हमने पहले ही ऊपर लिख दिया है। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है, आपकी मर्जी है कि आप लिख सकते हैं कि नहीं, ठीक है। But just for the information, landmark judgment है वही, तो ये सब तो हमने आपकी नॉलेज इंक्रीज करने के लिए बताना ही था, ठीक है। सो मेन जो होता है Judgement में वो होता है लॉ पॉइंट्स। तो वो ही अगर आपने ऑब्जर्वेशंस जो हैं अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर ली तो फैक्ट्स में अगर आपकी कोई कमी हो या फिर कंटेंशंस में कमी हो तो फिर भी आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। So let's start from the facts of the case. ये जो पिटीशन फाइल की गई थी gazetted officer association Jammu and Kashmir के द्वारा फाइल की गई थी। क्यों क्यों अब इन्होंने पिटीशन फाइल की? उन्होंने कहा कि एक जो नोटिफिकेशन था जो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे वो वायोलेटिव था to the article 14 and 16 of the constitution of India, और साथ ही साथ natural justice का जो प्रिंसिपल है नेमो जुडेक्स कोजा सुआ वाला, वो भी हम आगे डिस्कस करने जा रहे हैं, वो इन दोनों के वायोलेटिव था। तो आप कमेंट बॉक्स में हमें लिख कर बताएं कि कौन सा आर्टिकल 14 और 16 किस चीज़ पे डील करता है। So in 1966, a service called the Indian Forest Service was constituted under the notification issued by the Government of India. कब? 1967 में इशू किया गया था ये नोटिफिकेशन। अब इस नोटिफिकेशन में क्या क्या इंक्लूड था? कुछ rules and regulation for the recruitment और साथ ही साथ conditions of the service of the person appointed to appointed to those all India services, ठीक है। इसमें बहुत सारे गाइस सेक्शंस, रूल्स, कंडीशंस और रेगुलेशंस थे जो आप एक बार इन इस पीडीएफ में पढ़ सकते हैं, ठीक है। सो ये सब जो सेक्शंस, रूल्स और साथ के साथ जो कमीशन की स्पेशल सिलेक्शन बोर्ड है, जैसे कि आप देख सकते हैं चेयरमैन ऑफ यूपीएससी और साथ ही साथ बहुत सारे पर्सन्स इन्होंने बताए हैं कि ये सब सिलेक्शन बोर्ड में बैठेंगे। सो गाइज ये सब आपके लिए मैंडेटरी नहीं है, पर आप सिर्फ एक बार पढ़ सकते हैं फॉर इंक्रीजिंग योर नॉलेज, ठीक है। तो अब हम बात करने जा रहे हैं आगे वाले फैक्ट्स की, जो मेन क्या हुआ इस केस में, एक पर्सन था नकीश बंद, ठीक है, वो मैं सीधी सी बात बताने जा रही हूँ गाइज, वो एक एक्स ऑफिशियो चेयरमैन था सिलेक्शन बोर्ड में, और साथ ही साथ उसकी सिलेक्शन जब हुई उसका नेम टॉप पर आया। जो भी लिस्ट इन्होंने बनाई थी ना सिलेक्शन बोर्ड पे, उसका नेम टॉप पर आया, जबकि उसके थ्री सीनियर ऑफिसर्स भी प्रेजेंट थे, बासु, बेग एंड कोल, और उनको ओवरलुक, उनको इग्नोर करके उसका नेम सबसे पहले लिखा गया उसकी सिलेक्शन पे। तो आपको भी ये बहुत ही अटपटी बात लगेगी कि जब आप ही एक केस में जज हो और आप ही उस केस की पार्टी भी हो तो आप अपने ही फेवर में जो है डिसीज़न दे दें। यही बात डिस्कस की गई है पूरी इस ओवरऑल Judgement पे, ठीक है। तो जो वो लिस्ट थी, एक और बात ये है कि जो लिस्ट थी वो कंफर्म कर दी गई थी by the state as well as the commission, ठीक है। तो जो नकीश बंधु था वो हम ए-, एक बात और भी कह सकते हैं कि वो कैंडिडेट भी था और साथ ही साथ सिलेक्शन बोर्ड में भी बैठता था जब उसका नेम रेकमेंड किया गया था, ठीक है। वो अलग बात है कि जब प्रिपेयर की गई थी लिस्ट तो वो उसका वो खुद नहीं बैठा था उस टाइम पे, पर हाँ उसने बाकियों की सिलेक्शन के लिए वो प्रेजेंट था। तो आर्ग्यूमेंट्स देखते हैं, उन्होंने कहा है कि रूल फोर जो है उससे हमें पता चलता है, नोटिफिकेशन का जो रूल फोर है, कि ये तो एक बॉडी ऐसी बॉडी है, मतलब कि सिलेक्शन बोर्ड जिसके पास क्वाजाई जुडिशियल पावर्स हैं, ठीक है। और अगर इनके पास क्वाजाई जुडिशियल पावर है तो ये तो ऑब्वियस ही है कि इनको कंप्लायंस करनी होगी to the principles of the natural justice. और नेमो जुडेक्स इन कोजा सुआ जो है वो यही बात करता है कि कोई भी पर्सन अपने ही केस में जज नहीं बन सकता और डिसीजन नहीं दे सकता, ठीक है। अब बात करने जा रहे हैं रिस्पोंडेंट के आर्ग्यूमेंट्स की। उन्होंने कहा कि ये जो है बोर्ड सिर्फ और सिर्फ एक रिकमेंडरी बॉडी है, असली डिसीजन तो भाई यूपीएससी ने देना है, उन्होंने ये कहा सीधी सी बात, हम तो सिर्फ रेकमेंड कर सकते हैं नाम को, ठीक है। तो उन्होंने ये भी कहा कि हमारे पास तो कोई क्वाजाई जुडिशियल पावर ही नहीं है, तो अगर हमारे पास क्वाजाई जुडिशियल पावर नहीं है तो हमारे ऊपर natural justice का कोई भी प्रिंसिपल जो है एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है। तो लीगल इश्यूज आप देख सकते हैं गाइस। लीगल इशू जो है सबसे पहला कि whether the selection board has quasi judicial power और नॉट। वो कह रही थी एक पार्टी की मेरे पास नहीं है, दूसरी कह रही थी कि उसके पास है, ठीक है। तो यही लीगल इशू बनना था। Second, whether there was violation of the principle of the natural justice और नॉट।
ठीक है। थर्ड जो लीगल इशू है गाइज, आप इन दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है। Whether the selection of all the officers जो है वो सही भी हुई थी कि नहीं, क्या पुरानी वाली उनकी जो सिलेक्शंस है उनको रद्द कर दिया जाए कि नहीं, ठीक है। फोर्थ जो है, क्या जो whether section 3 of the All India Service Act was ultra vires, ठीक है, तो उन्होंने मतलब चैलेंज की है इसकी वैलिडिटी की, क्या ये जो सेक्शन है वो सही भी है कि नहीं। तो let's start from the observation of the court, the most important part of today's video. Observation जो है, कोर्ट ने कहा कि जब हमने देखना हो कि क्या एडमिनिस्ट्रेटिव जो है, मतलब एक बॉडी है जो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है उसके पास क्वाजाई जुडिशियल पावर है कि नहीं, तो कोर्ट ने ये क्राइटेरिया बताया। सबसे पहला कि ये देखे कि नेचर क्या है जो पावर दी गई है उस बॉडी को, ठीक है, पर्सन और persons on whom it is conferred, और फ्रेमवर्क क्या है लॉ का for the conferring that power, consequences क्या होंगे नतीजे of that exercising of that power अगर उन्होंने एक्सरसाइज कर दी उस पावर को, और मैनर क्या होगा in which that power expected to be exercise, ठीक है, मतलब अगर उन्होंने वो पावर एक्सरसाइज कर दी तो क्या मतलब उनका किस तरीके से वो एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। सेकंड उन्होंने कहा कि वेलफेयर स्टेट है इंडिया, ठीक है, तो हर एक ऑर्गन ऑफ द स्टेट जो है उसने रेगुलेट एंड कंट्रोल करना है by the rule of law. अगर आपको रूल ऑफ लॉ नहीं पता कमेंट करके बता सकते हैं, हम उस पर एक सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाएंगे, ठीक है। ये एक adm_law का ही कंसेप्ट है। तीसरा ऑब्जर्वेशन ये है कि जो पावर एक्सरसाइज की गई है बाय द सिलेक्शन बोर्ड वो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है, ठीक है। कोर्ट ने कहा कि वो एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी है और रूल ऑफ लॉ का कोई मतलब नहीं रह जाता कि अगर जो स्टेट की इंस्ट्रूमेंटैलिटीज है वो अपने फंक्शन सही तरीके से एक्सरसाइज ना करे, ठीक है। नकीश बंधु जो है वो जैसे कि आप फैक्ट्स से जान ही गए होंगे कि वो खुद ही एक जज भी था और साथ ही साथ पार्टिसिपेट भी कर रहा था एज अ कैंडिडेट, और उसकी सिलेक्शन भी हो गई by overlooking the three senior most sir, three senior most जो है उसके ऑफिसर्स हैं। तो अब हम देखते हैं next. It is clear that every stage of the selection process, उन्होंने कहा कि हर एक स्टेज में हम ये क्लियरली देख सकते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट अराइज हुआ होगा between his interest and duties, मतलब कि वो क्या अपनी ड्यूटीज़ को परफॉर्म करे और उसका क्या पर्सनल इंटरेस्ट है, इन दोनों में कॉन्फ्लिक्ट ज़रूर अराइज हुआ होगा नकीश बंधु जब एक्सरसाइज कर रहा होगा अपनी पावर, और ये तो कभी हो ही नहीं सकता कि वो बायस ना हुआ हो, ठीक है।
तो सुप्रीम कोर्ट जो है उन्होंने किसी भी इंग्लिश Judgement की रेफरेंस के बिना क्या किया, ये देखा कि जो principle of the natural justice है वो सिर्फ और सिर्फ क्वाजाई जुडिशियल बॉडी ही नहीं बल्कि एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज पर भी एप्लीकेबल होता है, ठीक है। सो ये तो क्लियर ही है कि violation of the principle of the natural justice की यहाँ पर हो ही रही है कि no man should be at जज ऑन हिज ऑन केस, जो हमने पीछे, पीछे भी देखा है, ठीक है। So no doubt selection board is recommendatory body but its recommendation put weight on the UPSC. भाई अगर आपने एक लिस्ट प्रिपेयर करके दी है यूपीएससी को तो ऑब्वियस ही है कि उन्होंने उस लिस्ट में से ही बंदे सिलेक्ट करने हैं, ये तो हो नहीं सकता उस लिस्ट के बाहर जाएं, ठीक है। कुछ ना कुछ तो वेटेज तो पड़ता ही है ना किसी भी, अ, यूपीएससी पे कि हाँ हम पे, अ, एक सिलेक्शन बोर्ड ने ये लिस्ट प्रिपेयर की है, ठीक है। तो वो जो है डिसीजन है सिलेक्शन बोर्ड का वो बिल्कुल ही इनवैलिड है, ठीक है। रिकमेंडेशन भी जो है वो भी इनवैलिड है। The selection of the junior and senior scale service is made from the same pool and same selection body, and decision of the selection board is vi-, uh, vitiated. ठीक है, तो सेट असाइड कर दी गई वो सारी सिलेक्शन को जो भी की गई थी बाय द बोर्ड। अब हम डिसीजन देखते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ कर दी petition. Union government and state government shall pay the cost to the petitioner. Principle of natural justice not only applicable to the quasi judicial authority but also to the administrative authority. और जो सिलेक्शन की गई थी बाय द सिलेक्शन बोर्ड वो सारी की सारी विशिएटेड थी, मतलब उनका कोई पर्पस नहीं रहा, फिर से सिलेक्शन होगी। सो, अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो please like, comment, share and subscribe my channel. Thank you.